Yes, good evening everyone. आज की इस वीडियो में हम लोग दो इंपॉर्टेंट बातें करने जा रहे हैं। पहला तो मैराथन लेक्चर्स के बारे में और दूसरा कि जो तीन महीने हैं आपके आने वाले टाइम उसमें Both Group अगर आपको क्लियर करना है तो क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, आपकी रिवीजन शेड्यूल कैसे होनी चाहिए और कितना आपको रिवीजन करना चाहिए। ठीक, सबसे पहले तो मैं मैराथन लेक्चर के बारे में आप लोगों को बता दूँ कि सैटरडे से मैं मैराथन लेक्चर अपलोड होने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। और मैराथन लेक्चर में दो चीज़ों को मैं ज़रूर कवर करूंगा। नंबर वन, कोशिश करूंगा कि थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम भले ही लग जाए पर हम हर एक चैप्टर के 10 से 12 क्वेश्चन करें, क्योंकि अगर आप रिवीजन करते हो और चैप्टर्स में क्वेश्चन वहाँ पे रिवीजन करने के बाद नहीं देखते हो तो उतना कॉन्फिडेंस आपको नहीं आएगा। तो रिवीजन करने के बाद हर एक टॉपिक पे, हर एक टॉपिक को पढ़ाने के बाद उससे रिलेटेड दो या तीन, तो एक चैप्टर में अगर तीन चार टॉपिक है तो बारह क्वेश्चन ऐसे ही हो गए, है ना। तो दस से बारह क्वेश्चन हर एक चैप्टर से करेंगे, ठीक है। और दूसरी चीज, रिवीजन लेक्चर में जो अपनी टॉपिक है, कंसेप्चुअल क्लियरिटी है, तो थोड़ी बहुत वहां पे भी टाइम एक्स्ट्रा स्पेंड करेंगे, पर आप लोगों को कंसेप्चुअल क्लियरिटी विथ लॉजिक देना जरूरी है, ठीक। रिवीजन में और अगर सिर्फ मैं चीज़ों को रिवाइज कर दूं और बोल दूं तो वो चीज़ मुझे तो आती है, पर आपको कंसेप्चुअली अगर क्लियर नहीं होगा तो सुनने के बाद भी आप भूल जाओगे, दो दिन में नहीं पाँच दिन में भूल जाओगे। तो इसलिए हंड्रेड परसेंट कंसेप्चुअल क्लियरिटी और साथ ही में कुछ क्वेश्चंस हर एक चैप्टर्स के कवर करेंगे। भले ही थोड़ा बहुत रिवीजन लेक्चर का टाइम एक्सटेंड हो जाए उससे कोई बात नहीं, चार पांच चैप्टर का एक दिन में रिवीजन करेंगे और उसकी वीडियो एक साथ डलेगा। साथ ही में जब चार पांच चैप्टर डल जाएंगे, आप लोगों को क्या करना है, उन चैप्टर का रिवीजन लेक्चर देखना है और उसके बाद उससे रिलेटेड आपको प्रैक्टिस करनी है बढ़िया से। एक दो दिन के गैप में फिर हम चार पांच चैप्टर डाल देंगे, तो ऐसे ही दो या तीन वीडियो में, तीन, तीन वीडियो मान लो, चार वीडियो मान लो, आप लोगों को हंड्रेड परसेंट एक सब्जेक्ट का मैराथन रिवीजन लेक्चर कवर हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग से स्टार्ट करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये ग्रुप वन में है और साथ ही में बहुत बढ़िया सब्जेक्ट है। हंड्रेड मार्क्स में इजीली आप थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा मेहनत कर दो तो eighty plus marks, ninety plus marks score कर सकते हो। आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि अगर आपको Both Group क्लियर करना है आने वाले थ्री मंथ में तो आप कैसे कर सकते हैं, क्या possible है? तो हंड्रेड परसेंट possible है। अगर कोई बच्चा फर्स्ट अटेम्प्ट में पेपर दे रहा है तो उसके पास तो क्लासेस करने के बाद तीन महीना से एक्स्ट्रा टाइम बचता ही नहीं होगा, बल्कि ढाई महीने से तीन महीने मैक्सिमम टाइम है। तो अगर आप रीअपियर हो रहे हो तो आपके लिए भी तीन महीना उतना ही टाइम है जितना फर्स्ट अटेम्प्ट में वो कर रहा है। और मेरी बात हंड्रेड परसेंट आप याद रखना, चाहे बच्चा फर्स्ट टाइम अटेम्प्ट दे रहा है या फिर आप रीअपियर हो रहे हो, आप लोगों को रिवीजन करने के बाद ही चीज़ें याद आएंगी। अगर किसी बच्चे ने पहले क्लास किया है और फर्स्ट टाइम अपीयर हो रहा है तो बहुत दिन पहले क्लास किया हुआ, तीन महीने चार महीने, उसके लिए भी वैसे ही हो गया है जैसे आपके दिमाग में हो गया है। तो आपको भी उतना ही टाइम मिला है, उसको भी उतना ही टाइम मिला है। तो इस टाइम को बेस्ट यूटिलाइज करिए और मैं डिस्कस कर रहा हूँ उस चीज़ को ध्यान दो, ठीक है। आपको किन बातों पे फोकस करना है, तो सबसे पहले कि अगर आपको बढ़िया से अटेम्प्ट क्लियर करना है ना, तो तीन बार डिटेल रिवीजन होनी चाहिए इस तीन मंथ में और दो बार समरी रिवीजन होनी चाहिए। टोटल में फाइव रिवीजन की बात कर रहा हूं मैं। समरी रिवीजन का मतलब क्या है अभी बताऊंगा, ठीक है, कैसे रिवाइज करना है, डिटेल रिवीजन का मतलब क्या है। पर फिलहाल आपको याद रखना है कि तीन बार कोर्स को डिटेल में पढ़ना है और दो बार समरी रिवीजन को जरूर इंक्लूड करना है, ठीक। कैसे होने वाला है, अगर हम तीन डिटेल रिवीजन की बात करें, अप्रोक्स 90 डेज का मैंने एस्टिमेशन लिया है, ठीक है। तो फर्स्ट रिवीजन को आप टारगेट दे सकते हैं 40 डेज के आसपास में कंप्लीट करने का। सेकेंड रिवीजन डेफिनेटली उससे कम दिन आपको लगेंगे <laughs> क्योंकि पहले रिवीजन में आपने चीजों को पढ़ लिया है तो थोड़ा बहुत सेकेंड रिवीजन में कम दिन लगेंगे लगेंगे। और थर्ड रिवीजन आप 20 डेज दोगे तो 90 डेज यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। दिल्ली के आपको सिर्फ 12 घंटे पढ़ने हैं, ठीक है। अगर आपको Both Group निकालना है तो इतना स्टडी करने पड़ेंगे। प्रैक्टिकल बात करते हैं, मैं 16 घंटे बोल दूं, कोई नहीं पढ़ता 16 घंटे, मैंने भी कभी नहीं पढ़ा होगा 16 घंटे। 12 घंटे इफेक्टिव पढ़ाई का मतलब ये 16 घंटे आपको 15 घंटे बैठने पड़ेंगे, बीच बीच में आप थोड़ी ना पढ़ोगे, आपको रिफ्रेशमेंट चाहिए होगी। तो 12 घंटे की इफेक्टिव पढ़ाई आपको करना है कि 12 घंटे आपने पढ़ा, ठीक। हो सकता है डेली टू सब्जेक्ट एक्सेप्शंस का मतलब क्या है, कई बार हो सकता है आप उतने घंटे ना पढ़ पाओ, कभी आपको घूमने का प्लान बन जाए, कुछ भी हो जाए और कुछ टाइम लॉस हो गया। इतना याद रखना है, हंड्रेड परसेंट कोई भी ऐसा इंसान नहीं जो प्लान के बेसिस पे चले, उसमें कुछ चेंजेस आ ही सकते हैं, कुछ घर का काम हो गया, एनीथिंग हो सकता है किस दिन तबीयत खराब हो गई, आप नहीं पढ़ पाए। वहां पे आपको क्या करना है, जो भी चीजें कम हो गई ना, एक दिन मान लो दो घंटे कम पड़ा, कोशिश करो उसको कंपेंसेट करने का, अगले दिन थोड़ा ज्यादा इफेक्टिव वे में पढ़ने का कि पीछे जो कम हो गया था उसको आप कंपेंसेट कर पाओ, ठीक है। पहला रिवीजन आप शुरू करोगे, आठ सब्जेक्ट है अगर Both Group आप दे रहे हो तो, ठीक है, तो ऑलमोस्ट फाइव डेज पर सब्जेक्ट आपको मिलते हैं। लेकिन यहाँ पे हर एक सब्जेक्ट को पांच दिन पढ़ने की जरूरत नहीं है। जो सब्जेक्ट में आपको कम समय लगे उसमें कम ही समय लगाओ आप। ये चीजें जो मैंने लिखा है और नीचे डिस्कस करने वाला हूं, ये चीज कवर करना जरूरी है, जरूरी नहीं पांच दिन लगना। मुझसे अगर पूछोगे तो मैं अपने पढ़ते टाइम लॉ सब्जेक्ट को उतना कभी टाइम नहीं दिया होगा जितना अकाउंट या फिर कॉस्ट एफएम को दिया होगा, क्योंकि लॉ में जो टाइम बचते हैं उस सब्जेक्ट में मैं प्रैक्टिकल प्रैक्टिस कर सकता हूँ। लॉ में पांच दिन से पहले लॉ का रिवीजन हो जाएगा, डेफिनेटली हो जाएगा। तो इसलिए मेरे लिए ये मैंने एक एग्जाम्पल दिया है, आपके लिए वो सब्जेक्ट कुछ और हो सकता है, लेकिन आपको कोशिश करना है।
फाइव डेज पर सब्जेक्ट के हिसाब से मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, जिस सब्जेक्ट में कम टाइम लगे उसमें थोड़ा कम टाइम लगा के आप एक्स्ट्रा टाइम दे सकते हो उन सब्जेक्ट को जो आपको ज़्यादा प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, ठीक है। फर्स्ट रिवीजन में टेन आवर्स की तो हम रिवीजन करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, और टू आवर्स हर एक दिन, जो बारह घंटे आपको पढ़ना है ना, दस ही घंटे पढ़ना है, दो घंटे उस दिन का वो समरी रिवीजन जो मैंने बोला है ना, उसके लिए आपको निकालना है, ठीक। दस घंटे के पढ़ाई में आपको देखो किसी भी चैप्टर को आप उठाते हो, ठीक है। एंड एक और चीज मैं बताना चाहूंगा, पर डे अगर पांच पर सब्जेक्ट फाइव डेज है ना, तो बहुत सारे बच्चे एक दिन में एक सब्जेक्ट नहीं पढ़ते, दो सब्जेक्ट पढ़ते हैं, हाफ डे एक सब्जेक्ट, हाफ डे एक सब्जेक्ट। तो इस हिसाब से दस दिन में दो सब्जेक्ट उनको कंप्लीट करना चाहिए, सिंपल। इसमें कुछ गणित लगाने की जरूरत नहीं है। अगर आप एक से ज्यादा सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो जोड़ लीजिए, दो सब्जेक्ट के लिए कितना दिन मिलना चाहिए उतने दिन में आपको कंप्लीट करना है फर्स्ट रिवीजन, ठीक। अब पहले रिवीजन करते टाइम डेफिनेटली आपको एक बार जो कंसेप्ट आपने पढ़ा है पीछे, तो कंसेप्ट को देखने में किसी भी टीचर का नोट्स हो या कुछ भी बुक से देख रहे हो, नोट्स से देख रहे हो, आपको बहुत घंटे तो नहीं लगेंगे। फॉर एग्जाम्पल मान लो इन्वेंट्री लेवल आप पढ़ रहे हो और ईओक्यू पढ़ रहे हो, इसका कंसेप्ट तो छोटा ही है, एक पेज में आपने लिखा होगा, डेढ़ पेज में लिखा होगा, लेकिन जब आपको कंसेप्ट पाँच दस मिनट में, पंद्रह मिनट में, बीस मिनट में कंसेप्ट रिवाइज कर दो, तो करना क्या है, क्वेश्चन को बहुत प्रैक्टिस करना है फर्स्ट रिवीजन में। दस घंटे में मेजॉरिटी ऑफ पोर्शन आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करने में लगाना है। कंसेप्ट तो थोड़ा देर में ही इंसान देख लेता है, उसके बाद क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, <laughs> ठीक है। फर्स्ट रिवीजन में आपको कंसेप्चुअल क्लियरिटी होनी चाहिए हंड्रेड परसेंट, इसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है। एक भी टॉपिक जिसका कंसेप्ट क्लियर नहीं है, आप किसी से भी पूछिए, सीनियर से पूछो, अपने टीचर से पूछो, जो सब्जेक्ट मैं पढ़ाता हूँ मुझसे पूछो, लेकिन पहले रिवीजन में कोई ऐसा कंसेप्ट नहीं होनी चाहिए जिसमें आपको दिक्कत आ रही है, आप, आप रट रहे हो उस चीज को, क्योंकि आगे जैसे जैसे रिवीजन आगे कंटिन्यू करोगे और एग्जामिनेशन पास में आएगा, ये आपको बहुत ट्रबल देने वाला है। फर्स्ट रिवीजन में आपको कंसेप्चुअल क्लियरिटी रखना है सौ परसेंट, हर एक टॉपिक को समझ के पढ़ना है, ठीक। पास्ट ईयर के पांच साल के क्वेश्चन पेपर आपको देखना है, प्रैक्टिस तो कर ही रहे हो आप, ऊपर मैंने लिखा है क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, इसमें ध्यान देना है। Past year question most important है, पांच साल के कम से कम पास्ट ईयर पेपर, यानी कि दस क्वेश्चन हर एक टॉपिक के, पांच साल में अगर दो अटेम्प्ट होते हैं साल में तो दस पेपर हो गए। और पिछले दो तीन अटेम्प्ट के आरटीपी भी आपको देखने हैं, ठीक। ये कोई गारंटी नहीं है कि आरटीपी दो तीन अटेम्प्ट के ही आए, पर ज्यादातर केस में जब आरटीपी से क्वेश्चन उठ के आते हैं ना, तो कई बार इस अटेम्प्ट जो रिलेवेंट अटेम्प्ट है उसका आरटीपी नहीं आता, पिछले अटेम्प्ट या उससे पिछले अटेम्प्ट का आता है। पर बहुत पुराना आरटीपी भी नहीं आएगा। पूछो क्यों, बहुत पुराना आरटीपी होता है ना, ऑलरेडी क्वेश्चन में पास्ट ईयर क्वेश्चन में कवर कर लिया होता है, और पास्ट ईयर क्वेश्चन तो आप प्रैक्टिस करके जा ही रहे हो ना, ठीक।
क्या करना है आपको, डेली जो पढ़ रहे हो ना उसकी एक समरी रिवीजन बनानी है, ठीक है। समरी बनानी है डेली, पतली सी कॉपी लो, जो भी आपने पढ़ा, सब चीज लिखने की जरूरत नहीं, कोई प्रैक्टिकल क्वेश्चन लिखने की जरूरत नहीं, कंसेप्ट की समरी बस बनानी है। किसकी? कंसेप्ट की। एक चैप्टर चार पेज में बन जाएगा समरी इजिली, अगर सिर्फ आप कंसेप्ट की समरी बना रहे हो तो। देखो ऑथर की बुक मोटी मोटी होती है, उसको वन डे बिफोर एग्जामिनेशन हम डिटेल में रेफर नहीं कर सकते, तो एक कंसेप्ट की समरी होनी चाहिए जिसको फटाफट जब टाइम मिले तब पढ़ पाए। ये जैसे जैसे रिवीजन लेक्चर पास आएंगे ना एग्जामिनेशन के, संभव नहीं है, फर्स्ट रिवीजन में आपको करना है, ठीक। इसीलिए फोर्टी डेज है फर्स्ट रिवीजन के लिए। जितने भी यूनिक क्वेश्चन आ रहा है प्रैक्टिस करते टाइम उसको मार्क कर लेना है। यूनिक क्वेश्चन पे कुछ लिख दो, है ना, या जैसे भी मार्क करो आप मार्क कर लेना है फर्स्ट रिवीजन में। फर्स्ट रिवीजन में पूरा कंसेप्ट क्लियर करके रिवाइज करना है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है पास्ट ईयर के, ठीक है। आपको थोड़ा बहुत क्या बनाना है, समरी नोट्स बनाना है, ठीक। जो भी आपने पढ़ा रोज का रोज बनाओगे कभी भी मुश्किल नहीं होगा। दो या तीन पेज लिखने में हार्डली आपको कितना टाइम लगेगा, बीस से पच्चीस मिनट। पर एक बार दस दिन का लिखोगे ना तो कभी भी आप लिख नहीं पाओगे, फिर वहां पे बोरिंग भी आपको लगेगा और ऐसा भी लगेगा कि बहुत टाइम टेकिंग प्रोसेस है। रोज का जो भी आपने पढ़ा बस उसकी एक कॉपी में समरी बनानी है कि आपने क्या पढ़ा, ठीक है। डेली दस घंटे के रिवीजन लेक्चर होने के बाद ट्वेल्व आवर स्टडी में दो घंटे आपको समरी रिवीजन के लिए देना है। समरी रिवीजन मतलब सिर्फ समराइज करना है, पूरे दिन में आपने क्या पढ़ा एक बार स्कैन करना है। ये जो समरी रिवीजन आप बना रहे हो ना कंसेप्ट की, इस कंसेप्ट को रेफर कर सकते हो, एक बार में याद आ जाएगा। जितने भी यूनिक क्वेश्चन आए थे दस घंटे के प्रैक्टिस में, एक बार उसको सोचना है कि हर एक क्वेश्चन में क्या यूनिकनेस थी, कहाँ पे आप फंस रहे थे, हो सके तो उसको लिख भी लो कहीं पे, पर हर एक यूनिक क्वेश्चन में कौन से पॉइंट पे आप फंस रहे थे, सिर्फ वो पॉइंट लिखना, पूरा क्वेश्चन बार बार देखने की जरूरत नहीं, कौन से पॉइंट पे आप फंस रहे थे, ठीक। चलो, जब आप सेकेंड रिवीजन स्टार्ट करोगे, यहाँ पे देखो सेकेंड रिवीजन जब स्टार्ट करोगे थर्टी डेज का, तो उसमें कुछ टाइम कैसे बच जाएंगे मैं आपको बताता हूँ। नंबर वन, पहले रिवीजन में बोलने बोला था कंसेप्चुअल क्लियरिटी सौ परसेंट चाहिए। दूसरे रिवीजन में आपको कंसेप्चुअल क्लियरिटी पे ज़्यादा समय स्पेंड नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ आपको कंसेप्ट, वो तो पढ़ने के बाद जब दूसरा सब्जेक्ट पढ़ोगे तो पहले सब्जेक्ट का कुछ कुछ चीज़ आपको याद नहीं रहेगा, भले ही आपने कंसेप्ट अच्छे से समझा है तब भी याद नहीं रहेगा, brain has its own capacity. लेकिन दूसरी रिवीजन में जब आप उस बुक को देखोगे, रिवाइज करोगे ना, फटाफट याद आ जाएगा सब चीज़। तो कंसेप्चुअल क्लियरिटी के लिए टाइम ज़्यादा नहीं है आपको सेकेंड रिवीजन में, पहले ही रिवीजन में समझ के पढ़ना है चीज़ों को, दूसरे रिवीजन में मेमोराइज करना है, बस चीज़ों को याद करना है, अरे ये पढ़ा था, ठीक। क्वेश्चन को प्रैक्टिस करना है इसमें भी, ठीक है। टेन आवर्स डेली के स्टडी है ना आपको, टेन आवर्स में मैक्सिमम क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करना है, वही पास्ट ईयर एनआरटीपी।
पहले टाइम तो बच गया, कंसेप्ट में ज्यादा समय नहीं लगा। दूसरा टाइम बचेगा, समरी रिवीजन नोट्स नहीं बनानी पड़ेगी। क्यों? जो कंसेप्ट पहली बार आप पढ़ के नोट्स बना रहे थे वो नोट्स तो आप नहीं बनाओगे, वो नोट्स अवेलेबल है, उसको बस रेफर करना है आपको, ठीक है। तो दूसरे रिवीजन में डेफिनेटली आपकी कंसेप्चुअल क्लियरिटी भी और बढ़िया होगा, साथ ही में क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे तो और बढ़िया से आपको क्वेश्चन आएगा। एक चीज हमेशा याद रखना, समरी रिवीजन में सेम चीज, जो भी दिन का पढ़ा, अब होता क्या है ना, पहले दिन आप पढ़ोगे उसको स्कैन करने में ना पूरे दिन में क्या पढ़ा मैक्सिमम थर्टी मिनट्स भी नहीं लगने वाला है, क्योंकि आपको पूरी क्वेश्चन प्रैक्टिकल क्वेश्चन नहीं देखना, सिर्फ क्या क्या कंसेप्ट पढ़ा था, कैसे कैसे प्रोसेस थे, ये देखना है। तो होगा क्या, जब एकुमुलेट होते जाएगा, दो तीन दिन की पढ़ाई कर ली तो समरी बुक को पूरा ही देखो, जितना देख सकते हो दो घंटे में, जितने चैप्टर्स दे सक, देख सकते हो दो घंटे में, पीछे का भी देखना है, बैक रिवीजन भी करते रहनी है समरी बुक से। तो समरी रिवीजन दिया ही आपको कुमुलेटिव रिवीजन करने के लिए, बार बार पीछे का भी देखो, अभी जो पढ़ रहे हो पहले वो देख लो, कल क्या पढ़ा था वो मेमोराइज कर लो, पर दो घंटे सिर्फ समरी बुक से, समरी जो नोट्स है आपकी उससे रिवाइज करना है। साथ ही में जो यूनिक क्वेश्चन थे उनके क्या यूनिक पॉइंट्स था, कहाँ पे आप अटके थे, उसको एक बार बस मेमोराइज करना है, ठीक है। बना तो आप चुके हुए प्रैक्टिस करते टाइम, दो से तीन बार अगर आपने सोच लिया ना कौन से क्वेश्चन में क्या यूनिकनेस थी और वो क्वेश्चन रिपीट होता है अगर पेपर में, हंड्रेड परसेंट ये गारंटी है कि आपको याद आ जाएगा, ठीक है। थर्ड रिवीजन करते टाइम आपको क्या करना है, same as a second revision पर और समय आपको बचेगा, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन आपको आ चुका होगा तब तक। बहुत सारे क्वेश्चन आप एक्यूरेसी रेट आपकी ठीक हो जाएगी, अच्छे से आप बना पाओगे। तो कुछ क्वेश्चन को आप सिर्फ स्कैनिंग भी कर सकते हैं, मतलब बनाने की जरूरत नहीं है, क्वेश्चन पढ़ा आपको पता है, आप बना सकते हैं, सॉल्यूशन टिक कर लिया। और जो क्वेश्चन लग रहा है कि ये मुझे बनानी चाहिए, बड़ा क्वेश्चन है, यूनिक क्वेश्चन, वो आपको करना है, ठीक। डेली समरी रिवीजन करना है दो घंटे का। पहले जो रिवीजन थी उसमें समरी नोट्स आपको बनाते रहना है और साथ में रिवाइज करना है। सेकेंड और थर्ड रिवीजन में समरी नोट्स बनाने की जरूरत नहीं, वो समय बचेगा। कंसेप्चुअल क्लियरिटी अच्छे से रखना है पहले रिवीजन में कि समय बचे, और प्रैक्टिस बहुत करना है आपको पास्ट ईयर पेपर को। हो सके तो स्कैनर खरीद लो, वैसे हर एक टीचर के बुक में पास्ट ईयर पेपर होते हैं, है ना। चलो इसके बाद दो चार चीज स्पेशल ध्यान रखना है इतना रिवीजन करने के बाद। अब होगा क्या, देखो पहले तो यहाँ देखो ये थ्री डिटेल रिवीजन कवर्ड हो गया, साथ ही में मैंने तो सिर्फ दो समरी रिवीजन बोला था ना, two summary revision, daily summary revision covered हो रहा है। जो इंसान एक नोट्स को डेली पढ़ रहा है ना, डेली नब्बे दिन तक, उसके ब्रेन के सेल सेल में वो कंसेप्ट घुस जाएगा। बस फर्क क्या है कि हर एक दिन वो प्रैक्टिस तो किया है, पर बहुत सारे क्वेश्चन क्या है कि आप एक सब्जेक्ट छोड़ोगे दूसरा सब्जेक्ट पढ़ोगे तो आपको लगेगा कि क्वेश्चन पता नहीं बन पाएगा कि नहीं, कुछ दिन हो गया, पर ऐसा नहीं सोचना है। जो चीज़ हम पढ़े होते हैं हमारे ब्रेन में ही होता है, हमें याद ही रहता है। हमें तो वन डे बिफोर एग्जामिनेशन भी पढ़ना है ना, तो उस दिन भी हम देख के जाएंगे, स्कैन करके जाएंगे और इजीली क्वेश्चन बन जाएगा। कंसेप्चुअल क्लियरिटी अगर इंसान के पास है और उसको कंसेप्ट याद है ना, तो उसकी बहुत हद तक चांसेस है कि वो क्वेश्चन बना के आएगा। एकदम से ना देखा हुआ यूनिक क्वेश्चन पड़ गया जो आपने कभी देखी भी नहीं है और मुश्किल भी है क्वेश्चन, कि क्वेश्चन कहाँ से ब्रेक होगा आपको समझ में नहीं आ रहा, तब भी आपको दिक्कत आएगा। नहीं तो जो क्वेश्चन आपने बना रखा है और जो क्वेश्चन, तो जब आप वन डे बिफोर एग्जामिनेशन वापस से रिवाइज करोगे ऑटोमेटिकली कवर हो जाएगा, आपको कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आ जाओ यहाँ पे कुछ चीजें आपको ध्यान रखनी है जो ड्यूरिंग ये प्रैक्टिस टेन्योर आपको और रिवीजन टेन्योर आपको ऐसा लगेगा, पर जो मैं बोल रहा हूँ आंखें बंद करके इन सब चीजों को फॉलो करो, ठीक है। पहला चीज है आपको हरी नहीं करना है अपनी सिलेबस को कंप्लीट करने के लिए। अक्सर आजकल देखा गया है ना, बच्चों को फटाफट से चीज़ों को कंप्लीट करते हैं पर अच्छे से समझे नहीं होते, वो नहीं करना है, वो सबसे घातक चीज़ है, उसी से आपका पेपर बिगड़ेगा। आपको क्या करना है, अच्छे से पढ़ना है। भले ही किसी टॉपिक में चार घंटे लगता है लगाओ, अगले टॉपिक में टाइम बच जाएगा जो आप अच्छे से जानते हो, पर आपको अच्छे से पढ़ाई करना है, टाइम लेना है, ठीक है। सिलेबस को समय पे कंप्लीट करना जरूरी है, बहुत जल्दी नहीं। ऐसा हो सकता है आपके दोस्त यार बहुत जल्दी जल्दी सिलेबस को कंप्लीट कर रहे हैं, ऐसे करने से कुछ नहीं होगा। कंसेप्चुअल क्लियरिटी सबसे ज्यादा जरूरत है पेपर में, ठीक है। दूसरों पे ध्यान नहीं देना है। अभी मैंने ये बात बताई, दूसरे क्या कर रहे हैं उसको भूल जाओ। अलग अलग लोगों के अलग अलग टेक्निक है, मेथड है, आपको जो बोल रहा हूँ उस चीज़ को फॉलो करो। सिर्फ मेहनत करके, हार्डवर्क करके, पढ़ाई करके ही एग्जाम निकलने वाला है, दूसरा कोई उपाय नहीं है, ठीक। कोई बहुत समरी नोट्स या बहुत समरी चीज़ें या दो पेज में पढ़ लो, चार पेज में पढ़ लो, इससे कुछ नहीं होने वाला है। प्रैक्टिस दबा के करो, इतना याद रखो। और अभी टाइम है प्रैक्टिस करने का। कुछ सिर्फ रिलेवेंट पोर्शन पे आपको फोकस करना है, रिलेवेंट स्टडी करनी है। अननेसेसरी के क्वेश्चंस, अननेसेसरी के फॉर्मूले, अननेसेसरी के नोट्स, ये सब नहीं पढ़ना। हमें भी पता है कि बुक में जो रिलेवेंट क्वेश्चन है वही पूछना है। ऐसे तो एक टॉपिक में वो टॉपिक बहुत जगह पे होगा, बीकॉम में भी होगा और भी सिलेबस में होगा, सारे क्वेश्चन आप देखोगे बहुत सारे क्वेश्चन है। कुछ तो ऐसे भी रिलेवेंट क्वेश्चन नहीं है, कुछ तो ऐसे भी क्वेश्चन है जो रिलेवेंट नहीं है, एग्जामिनेशन पैटर्न पे नहीं है, सिर्फ प्रैक्टिस के लिए, नॉलेज के लिए, तो वो पूछेगा नहीं, तो उसमें टाइम खत्म मत करो। सिर्फ रिलेवेंट क्वेश्चंस पढ़ने हैं, पास्ट पेपर के क्वेश्चन बहुत पढ़ने हैं आपको। और रिलेवेंट चीजें, जो फार्मूला जो टेक्निक आपने पढ़ रखा है ना, जब तक कि आपको बिल्कुल समझ में ना आए तब तक आपको दूसरे फार्मूला टेक्निक की जरूरत नहीं है। तो इस चीज को आप ध्यान रखना, ठीक है। बहुत सारे नोट्स देखने की जरूरत नहीं, ठीक बार एक बार समझो, अच्छे से पढ़ो, एक नोट्स को फॉलो करो।
लास्ट चीज है कि अपने आप को रिफ्रेश दो, अपने आप को ट्रीट दो, ठीक है। ब्रेन को ऑप्टिमम कैपेसिटी निचोड़ने के लिए रिफ्रेशमेंट देना बहुत जरूरी है, ठीक है। जो चीज़ अच्छा लगता है थोड़ा बहुत वो चीज़ करो, चाहे घूमना अच्छा लगता हो, थोड़ी देर मूवी देखना अच्छा लगता हो, जो कुछ खाने को अच्छा लगता हो, जो भी आपको पसंद है वो चीज़ करो। वो चीज़ करोगे, अपने आप को ट्रीट दोगे, बार बार आप में रिफ्रेशमेंट आएगा, ठीक है। अगली बार फिर से ज़्यादा मेहनत करने का मोटिवेशन आएगा। हर एक इंसान कंटिन्यूअस एक ही चीज़ करके एग्जॉस्ट हो जाता है इस वर्ल्ड में, हर एक इंसान। तो उस चीज़ में छोटे छोटे ब्रेक लो, ऐसा नहीं कि ब्रेक लिया तीन दिन तक पढ़ाई नहीं किया, ऐसा कभी नहीं करना। कंसिस्टेंसी इज द की, आपको कंसिस्टेंट रहना है, उसी में छोटे छोटे आपको रिफ्रेशमेंट देनी है, ब्रेक देनी है, ठीक है। आ, आने वाले लेक्चर में मैराथन आपको डलेंगे, मैराथन लेक्चर देखना है, प्रैक्टिस करना है, अच्छे से पढ़ना है, कोई भी दिक्कत हो कमेंट करना है, वीडियो को एक लाइक जरूर करना अगर आपको पसंद आया तो, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों में भी वीडियो को शेयर करो, ठीक है। मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियोज में।